Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे कॉमर्स के प्रैक्टिस सेट की। ये प्रैक्टिस सेट हमारा इनकम टैक्स से रिलेटेड है। इसमें हमने इंपॉर्टेंट डिडक्शंस और एग्रीकल्चर इनकम से रिलेटेड क्वेश्चंस लिए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और इनमें से हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। देखिए क्वेश्चन है हमारा, if the payee does not furnish PAN and TDS under section 194 dividend shall be made at, यानी कि अगर जो हमारे सेक्शन 194 है उसके तहत अगर पैन या टीडीएस वो प्रेजेंट नहीं करता है तो वहाँ पर उस पर कितने परसेंट की डिविडेंड उसको दिया जाएगा, बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट या निल। बताइए आंसर, कितना परसेंट डिविडेंड होगा। देखिए अगर वो किसी भी तरह से पैन या टीडीएस नहीं देता है या वहाँ वहाँ पर वो शो नहीं करता है तो वहाँ पर उसको चार्ज किया जाएगा ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। Deduction of tax at source for insurance commission is at, बताइए इंश्योरेंस कमीशन पर जो हमारे डिडक्शन ऑफ टैक्स होगा वो कितना होगा, टेन परसेंट का, फिफ्टीन परसेंट का, ट्वेंटी परसेंट का या फिर ट्वेल्व परसेंट का। क्या होगा आंसर? यहाँ पर आंसर हो जाएगा टेन परसेंट। इंश्योरेंस कमीशन पर टैक्स डिडक्शन जो लगती है टैक्स की वो होती है टेन परसेंट। नेक्स्ट है the provision regarding TDS on salaries are contained, यानी कि जो सैलरी पर जो टीडीएस लगता है वो हमारे किस सेक्शन के थ्रू होता है, section 190, section 191, section 192 and section 193। बताइए, आपको ये सारे सेक्शंस याद करने हैं। मैं शॉर्ट्स में भी इस इम्पोर्टेंट सेक्शन आपको बता रही हूँ, तो प्लीज़ शॉर्ट भी आप ज़रूर देख लेना। यहाँ पर है ऑप्शन सी सेक्शन 192 के अंदर ये हमें बताया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Agreement amount of deductions under eighty C, eighty triple C, eighty double C D can not exceed, यानी कि आपको जो eighty C, eighty C C C and eighty C C D के अंदर डिडक्शंस मिलती हैं उसका अमाउंट कितना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा, एक लाख बीस हज़ार से, एक लाख तीस हज़ार से या फिर एक लाख पचास हज़ार से। बताइए।
इसकी थ्योरी भी मैंने सारी डिडक्शंस की करा रखी है, कितना क्वालिफाइंग अमाउंट है, क्या है, कौन सी डिडक्शंस कब मिलती है, किस पर मिलती है, प्लीज़ वो वीडियो जाके ज़रूर देख लेना थ्योरी की, बताइए। तो इसमें जो अमाउंट था वो था एक लाख पचास हज़ार, ठीक है। नेक्स्ट है amount of deductions in case of, अब देखिए यहाँ पर वही चीज़ है लेकिन आपको यहाँ पर क्या कह दिया, सीवियर डिसेबिलिटी, तो आपको याद रखना है एट्टी सी सी, अ, जो हमारी डिडक्शंस हैं, एक मिनट एक मिनट क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, एक मिनट, ओके। देखिए यहाँ पर हिंदी वाला जो क्वेश्चन है ना वो बिल्कुल करेक्ट है, हाँ हिंदी वाला क्वेश्चन, अ, वो गलत है, आप इंग्लिश वाला देखिए, मैं उसको हिंदी में आपको बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर बताया गया है जो आपको सीवियर डिसेबिलिटी का जो पर्सन होता है उसके लिए डिडक्शंस जो है एट्टी यू में मिलती है, तो उसका क्वालिफाइंग अमाउंट आपको बताना है कितना है, पिछहत्तर हज़ार, पिचासी हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार, बताइए। एक पर्सन है सीवियर डिसेबिलिटी का, तो उसको कितने तक की डिडक्शंस मिलती है, उसको मिलती है एक लाख पच्चीस हज़ार की डिडक्शन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, amount of deductions in case of a person with severe disability under section eighty U will be. ये वाला क्वेश्चन शायद रिपीट हो गया है, हाँ ये रिपीट हो गया है, इसको छोड़ देना, आंसर है एक लाख पच्चीस हज़ार ही है, ठीक है। नेक्स्ट है for the purpose of deductions under section eighty D D, यानी कि एट्टी डी डी के अंदर जो डिडक्शंस है उसका पर्पस आपको बताना है क्या है। असेसी, अ, जो है वो इंडिविजुअल या एच यू एफ होगा, असेसी रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा, असेसी एक डिपेंडेंट डिसेबल रिलेटिव होगा, या फिर ऑल ऑफ the above. कौन होगा जिसको एट्टी डी डी के अंदर डिडक्शंस मिलेगी? एट्टी डी डी के अंदर किसको डिडक्शंस दी जाती हैं? ये मिलती हैं उस असेसी को जिसका एक डिपेंडेंट डिसेबल्ड रिलेटिव होता है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the exemption under section 54 shall be available. अब आपको सेक्शन 54 में जो एग्जेम्पशन मिलती है वो किसके लिए है? To the extent of capital gain invested in the house property, proportionate to the net consideration price invested, to the extent of amount actually invested, या फिर नन। बताइए।
देखिए 54 की जो एग्जेम्पशन है वो हमें तब मिलती है जो भी हमारे हाउस प्रॉपर्टी में हमने इन्वेस्ट किया है और उससे हमें कुछ कैपिटल गेन हुआ है, तो वहाँ पर 54 की सेक्शन अप्लाई होता है और उसमें हमें एग्जेम्पशन मिलती है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाए, to the extent of capital gain invested in house property. जो भी कैपिटल गेन हुआ है उसको आपने इन्वेस्ट किया था हाउस प्रॉपर्टी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है gain arising on transfer of capital assets is charge to tax under the head capital gains. Income from capital gains is classified as short term capital gains and long term capital gains. Gains generally long term capital gains is charge to the extent to the tax, tax होगा, इसे टैक्स कर लेना, to the tax at the following rates. इसमें आपको प्लस सरचार्ज और सेस भी एप्लीकेबल होगा। बताइए क्वेश्चन को तो थोड़ा क्वेश्चन बड़ा है, इसको अच्छे से पढ़िए। बताइए जो भी कैपिटल असेट है उसको आपने ट्रांसफ़र किया था तो वहाँ आपको कैपिटल गेन हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे कैपिटल गेन जो हुआ है आपको शॉर्ट टाइम में, वो आपको उसके लिए कुछ रेट बताई गई हैं और वो रेट आपकी सरचार्ज और सेस एप्लीकेबल होकर है, तो बताइए वो रेट क्या है। यहाँ पर कैपिटल गेन के लिए जो रेट है वो है आपका 20%, ठीक है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, अब आपको एग्जेम्पशन जो मिलती है सेक्शन 10 सबसेक्शन 37 में, वो किसको लिए है? एक इंडिविजुअल और एच यू एफ के लिए, एक इंडिविजुअल के लिए, एच यू एफ के लिए, या फिर नन ऑफ the above. बताइए। इससे रिलेटेड थ्योरी आपको शॉर्ट्स में मिल जाएँगी, तो प्लीज़ देख लेना एक बार, क्योंकि मैं अब लॉन्ग वीडियो इतना टाइम नहीं है, मैं कोशिश कर रही हूँ कि शॉर्ट में आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड कर पाऊँ, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। ये आपको एक इंडिविजुअल या एक एच यू एफ के लिए है जिसमें आपको एग्जेम्पशन मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट है on the occasion of marriage of Rahul Gandhi, यानी कि राहुल गांधी की मैरिज पर उन्होंने पिछहत्तर हज़ार रुपये एक रिलेटिव से रिसीव किया एज अ गिफ्ट। अब उस पर जो, वो जो अमाउंट उन्होंने रिसीव किया है वो क्या है? Taxable, non taxable, taxable subject to standard deductions of 50% या फिर नन ऑफ the above.
क्या होगा आंसर? देखिए उन्होंने गिफ्ट खरीदा है मैरिज पर, तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो हमारे टैक्स का पार्ट नहीं होती हैं, इसलिए यहाँ पर ये जो अमाउंट जो भी इन्होंने रिसीव किया है वो हमारा नॉन टैक्सेबल कहलाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है the payment of any simple interest to a new partner is allowed only to the extent of 12% per annum as deduction as per, यानी कि आपने एक सिंपल इंटरेस्ट रिसीव की, ठीक है, और वो कितनी थी आपकी 12% पर एनम। तो ये जो डिडक्शंस हैं, इस तरह की डिडक्शंस आपको किस सेक्शन में मिलती हैं? यानी कि कोई भी नया पार्टनर 12% तक अपने इंटरेस्ट को ले सकता है और उसको वो जो है एग्जेम्पशन मिलेगी। ठीक है, तो ये किसमें बताया गया है? ये हमारा बताया गया है सेक्शन 40 सबसेक्शन वो सॉरी सेक्शन 40 बी में। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है which of the following statement are true in context of surcharge on income tax. बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे वो सही है। Income tax surcharge is an additional charge payable on income tax. B option है इनकम टैक्स सरचार्ज एक एडेड टैक्स है जो कि टैक्स पेयर पर लगता है जब उनकी इनकम पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में बढ़ जाती है, या फिर सरचार्ज डिपेंड करता है इनकम टैक्स स्लैब्स पर, या फिर नन ऑफ the above. बताइए, बहुत ही सिंपल है इसका, तो आप इजीली आंसर कर सकते हैं। क्या हो जाएगा इसका आंसर, क्या लगता है आपको? देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि सारे ही सही हैं। इन जिस जो हमारा इनकम टैक्स सरचार्ज होता है ये एडिशनल चार्ज है इनकम टैक्स पर, ये बिल्कुल सही है। और ये हाई इनकम होने पर लगता है, ये भी सही है। और ये उनकी जो टैक्स स्लैब्स होती हैं उस पर डिपेंड करता है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट है which of the following section deal with PAN. Short में मैंने आपको बताया था, ये पैन ऐसे लिख लीजिएगा, पी ए एन। बताइए, ये हमारा डिफाइन किया गया है बी में, और इसको ऐसे कर लेना सेक्शन 139 ए। ठीक है, पूरा ये है इसका, तो सेक्शन 139 ए में बताया गया है पैन को। नेक्स्ट है which of the following is related to self assessment. ये भी मैंने आपको कराया हुआ है सेल्फ असेसमेंट किस सेक्शन में बताया गया है।
देखिए यहाँ पर ये गलत हो गए हैं, मैं भी आपको करेक्ट कर देती हूँ क्योंकि मैंने बहुत जल्दबाजी में ये पीपीटी प्रिपेयर की है। ये है 140, फिर है 140 ए, उसके बाद है 140 बी, उसके बाद है 140 सी। ये है आपकी। अब बताइए कौन सा होगा, करेक्शन कर लेना प्लीज़ इसमें। अब बताइए सेल्फ असेसमेंट आपका किससे रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी 140 ए में, यानी कि यहाँ पर सेक्शन 140 ए आपका अप्लाई होगा सेल्फ असेसमेंट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है under which of the following provision of income tax tax deducted at source is provided for, यानी कि किस प्रोविजन के अंदर आपको टीडीएस प्रोवाइड किया गया है। आपके एग्जाम में सेक्शंस बहुत पूछे जाएँगे। क्या हो जाएगा इसके लिए जो सेक्शन दिए गए हैं वो है हमारे सेक्शन 192, 206 सी ए, ठीक है। नेक्स्ट है under which section H U F is not entitled to deductions from gross total income, यानी कि, अ, किस सेक्शन, ऐसा कौन सा सेक्शन है जो कि एच यू एफ के लिए नहीं है ग्रॉस टोटल इनकम पर डिडक्शन लेने के लिए, कौन सी डिडक्शन नहीं मिलती है एच यू एफ को। देखिए एच यू एफ यहाँ पर एट्टी ई की डिडक्शन नहीं ले सकता क्योंकि ये जो डिडक्शन है ये इंडिविजुअल के लिए है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। बाकी ये सब एच यू एफ के लिए भी है। नेक्स्ट है the deductions for donation to national foundation for communal harmony is. Communal harmony के लिए कोई नेशनल फाउंडेशन को आपने डोनेशन दी है तो उसमें डिडक्शंस कितनी होगी, 15% क्वालिफाइंग, 100%, 100% क्वालिफाइंग अमाउंट या फिर नन ऑफ the above. क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, 100% आपको वहाँ पर डिडक्शन मिलती है, ठीक है, यानी कि जितना आपने दिया है वो सारा अमाउंट आपका नॉन टैक्सेबल में चला जाएगा, यानी कि आप वहाँ पर आपको शो तो करना पड़ेगा अपना, लेकिन बाद में वो पूरा अमाउंट कट जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है मिस्टर वर्मा कंट्रीब्यूट करते हैं एक पॉलिटिकल पार्टी को, अब उनको कहाँ डिडक्शन मिलेगी, एट्टी जी में, एट्टी डी डी बी में, eighty D D, eighty G G C में या फिर एट्टी डी डी में, कहाँ उनको मिलेगा डिडक्शन। आप ऐसे भी बता सकते हैं कि इनमें से कौन सी डिडक्शन हमारी पॉलिटिकल पार्टी में डोनेशन से रिलेटेड है।
क्या हो जाएगा? Eighty G G C, option C right answer है, ठीक है। नेक्स्ट है, which of the following deductions is eligible for hundred percent deductions, बताइए इसमें से कौन सी डिडक्शन आपकी एलिजिबल है हंड्रेड परसेंट डिडक्शंस के लिए, कौन सा हो जाएगा? देखिए यहाँ पर जो हंड्रेड परसेंट एलिजिबल होगी वो होगी आपकी नेशनल स्पोर्ट्स फंड, ठीक है। बाकी तो आपकी ऐसी हैं, फिफ्टी परसेंट है कोई, ठीक है, इस तरह की हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का नेशनल स्पोर्ट्स फंड। नेक्स्ट आते हैं आपके ट्वेंटी वन पर, surcharge is payable by an individual where the total income exceeds ten lakhs, twenty five lakhs, fifty lakhs या फिर वन करोड़, बताइए क्या लगता है आपको इसका आंसर? जल्दी करिए आंसर। कितनी टोटल इनकम उसकी एक्सीड नहीं होनी चाहिए, क्या हो जाएगा? देखिए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी एक करोड़, ठीक है। नेक्स्ट आइए, which one of the following statement is not correct. अब आपको बताना है इसमें से कौन सा आपका करेक्ट नहीं है। A person may not have assessable income but still be an assessee. कुछ ऐसे केसेज हैं जहाँ पे असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर सेम होगा। एक इंडियन कंपनी हमेशा रेसिडेंट असेसी होगी, या फिर सरचार्ज एक एडिशनल टैक्स है जो कि टोटल इनकम पर लगता है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट इसमें से आपको करेक्ट नहीं लगता। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, सरचार्जेस जो है वो एडिशनल टैक्स तो है लेकिन ये टोटल इनकम पर नहीं लगता, ग्रॉस टोटल इनकम पर लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है, minor's income is clubbed to father's income, mother's income, father's income और mother's income whichever is greater, या फिर both mother and father income. बताइए एक माइनर की इनकम जो है वो किसके साथ क्लब की जाती है?
देखिए ये क्लब की जाएगी फादर और मदर जिसकी भी इनकम ज़्यादा है उसके साथ क्लब करके शो की जाती है एक माइनर की, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following section related to clubbing of income. इसमें से कौन सा सेक्शन हमारा क्लबिंग ऑफ इनकम से रिलेटेड है? Section 62 63, section 62 69, section 62 64 या फिर none of the above. Right answer क्या हो जाएगा? सी, 62 64, ठीक है। नेक्स्ट है deduction in respect of medical insurance premium is allowed under section 80C, 80D, 80DD या फिर 80U। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पर आपको डिडक्शन मिलती है किसमें? 80D में, ठीक है। यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आंसर? आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपने सैलरी रिसीव करी है, एक मैनेजर के द्वारा सैलरी रिसीव की गई है और वो मैनेजर है एग्रीकल्चर फर्म का, तो ये इनकम आपकी किस तरह की इनकम होगी? Agriculture income, a business income, a salary income और एक कैपिटल इनकम। बताइए। देखो हमेशा याद रखना, आप कोई भी मैनेजर एग्रीकल्चर फर्म का मैनेजर अगर सैलरी रिसीव करता है तो वो सैलरी उसकी एग्रीकल्चर इनकम कहलाएगी, ठीक है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है income from a farm house. अब आपके फार्म हाउस से आपने कोई भी इनकम जनरेट की है, वो किस तरह की इनकम है? तो इस तरह की इनकम भी हमारी क्या कहलाएँगी? Agriculture income. ओके, नेक्स्ट आइए। अब एग्रीकल्चर, रूरल एग्रीकल्चर लैंड आपने सेल करी है और उससे आपको इनकम जनरेट हुई है, ये क्या है? Taxable capital gain, taxable income, exempted capital gain या फिर नन ऑफ दीज। ये इनकम हमारी कैसी हो जाएगी? टैक्सेबल, क्योंकि यहाँ पर रूरल की बात की जा रही है, अर्बन की नहीं, ठीक है, इसलिए ये टैक्सेबल है हमारी। नेक्स्ट है all income which arises to the minor child shall be clubbed in the income of his or her parents, siblings, friends या नेबर्स। इसका आंसर आप सिंपली कर सकते हैं, अभी अभी आपने इस जैसा ही एक और क्वेश्चन किया है। तो ऐसी कोई भी इनकम जो कि एक माइनर चाइल्ड है जिससे अराइज हुई है तो उसको क्लब किया जाता है उसके पेरेंट्स की इनकम में, और पेरेंट्स में भी जो उसके मदर और फादर हैं जिसकी भी इनकम ज़्यादा होगी उसमें दिखाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है which one of the following is or are not treated as an agriculture income. कौन सी इनकम, इनकम इसमें ट्रीट नहीं की जाएगी एग्रीकल्चर इनकम की तरह?
देखिए पोल्ट्री फार्मिंग से आपको कोई भी इनकम जनरेट हुई है या फिर आपने वी हीविंग से हुई है या फिर आपकी स्टैंडिंग क्रॉप्स परचेस से, ये सारी ही आपकी all of the above non agriculture income है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इस तरह की जो इनकम्स होती हैं वो इसमें आपने कोई भी एग्रीकल्चर ऑपरेशन नहीं किया, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है the agriculture income is fully exempt from tax from, बताइए किस सेक्शन वो सॉरी किस एक्ट से एग्रीकल्चर इनकम को एग्जेम्प्ट कर दिया गया फुल्ली? क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फाइनेंस एक्ट 1973 से हमने एग्रीकल्चर इनकम को फुल्ली एग्जेम्प्ट कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है the carry forward of losses is permissible if the return of income for the year in which loss incurred as filed on time, not filed on time, filed in advance या फिर नन ऑफ द अबव। जो भी कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस हुए हैं वो परमिसिबल हैं if the return of income for the year in which loss incurred is, बताइए कब परमिसिबल होते हैं? जब आपने उनको टाइम पर फाइल कर दिया है। ठीक है, ऑप्शन ए राइट है। तो आज के यही थे क्वेश्चन। आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन रखे जाएँ, तो आई होप आप आज के क्वेश्चंस का लेवल आपको पसंद आया होगा। और आज हमने टैक्स से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को और क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। किसी भी तरह का डाउट हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।